विख्रम मालिक यादि का वामी आरंदी, आओ सुने हम सिखासन बच्चिसी आओ सुने हम सिखासन बच्चिसी अबे वो राजय भोज, वो ते दम नलायक राजय, उसे तो नियाक करना भी नहीं आता है आसे हम सभी चंदर्भान के पास आएंगे नयाय करवाने के लिए मैंने पता लगा लिया है कि जुट कौन बोल रहा है ब्राह्मन और उनकी पतने जुट नहीं बोल रहे हैं जब भी मैं इस टीले में बैड़ता हूँ, मेरे अंदर अपने आप ही ऐसी सक्तिया जाती है कि मैं कोई भी न्याय कर लेता हूँ ऐसी क्या बात है इस टीले में आज से हम किसी सिंग्भासन पर बैठेंगे अद्भूत अद्भूत यह सिंग्भासन जिसकी से भी राजा कर रहा होगा अब मैं इस पर बैठकर उसी राजा की तरह न्याय करूंगा कौन हो तुम लो और इस तरह क्यों हस रही हो हम सिंघाचन की मूर्थिया है और तुम्हारे भोले पन पर हस रही है है वो क्यों मला हुआ है है राजा बोल तुम इस सिंघाचन पर बैठ कर राज करने की चारक्ते हो हां क्या क्या तुम्हें सिंघाचन के बारे में मालूं भी है सोने के बना और हीरे मोथ्यों से जड़ा है यिफी ज़न है सिंघाचन बद्दीसी कि ईस ज़न का है पहले अपने आपको इस सिंधासन पर बैटने के लायक तो बना लो महाराज फिर इसकी तरफ अपने पाव बढ़ाना मैं सबसे अधिक बुद्धिमान सबसे अधिक दयालू और सबसे अधिक शक्तिशाली राजाओं इस पूरे भारत वर्ष में ऐसा कोई भी राजा नहीं जो इन तीन गुनों में मुझसे बराबरी कर सके महाराज यह माना कि आप भारत वर्ष के सबसे शक्तिशाली सबसे दयालू और सबसे बुद्धिमान राजा है परन्तु उस राजा के कत्कर में आपके यह सारे गुन फीके पर रहे हैं जिनोंने इस सिंगहासन पर बैठकर कई वर्षों सक राज किया वे तो हर रुप में सर कौन थे वो राजा कौन थे वो राजा मुझे इनका नाम बताओ मैं मैं जानना चाहता हूं मुझे इनका नाम बताओ कौन थे वो राजा ऐसे सर्वस्रेश्ट राजा को जाना इतना आसान नहीं है हे देवियों तुम लोगों की बातों ने मेरे मन को बेचैन कर दिया है और तब तक मेरे इस मन को शांती नहीं मिलेगी जब तक मैं इस सिंगहासन 32 के पीशे चीपे रह सिको जान नहीं लेता मेरी तुम सबसे विंटी है इस सिंगहासन के सत्य को उजागर कर मेरे मन में उठ रहे सवालों के सागर को शांत करो यह देवी कौन हो तुम राजन मेरा नाम रत्नमंजरी है और हम जब सर्वश्रिष्ट राजा की बात कर रहे हैं वह सर्वशक्तिमा गयालू और पुद्धिमान राजा थे राजा विक्रमादित्य मैं आपको ऐसे शुरुवी राजा के जीवन से ली हुई एक कहानी सुनाते कहानी सुनने के बार आप सव्यमफ फैसला कर लीजेगा कि आप सिंघासन फैसल बैटने के लाइन हैं यह नहीं बहुत बहुत वर्ष पहरे की बात है एक राज्य था अम्बावती इस राज्य के राजा थे गंधर्वसेन राजा गंधर्वसेन भाध्य समाज में फेले उचनीच को नहीं मानते थे उनके मन में ब्राम्मन, ख्षत्रिय, वैश्य और शुद्र में कोई बेगभाव नहीं था इसी कारण उन्होंने हर वर्ण की स्त्री से विवा किया समय के साथ ब्राम्मन कुल की राणी ने एक पुत्र को जन्म दिया उसका नाम रखा गया ब्राम्मनी ख्षत्री कुल की राणी ने राजा को तीन पुत्र दिये शंक, विक्रम आदित्य और भर्दहरी वैश्य कुल की राणी ने एक पुत्र को जन्म दिया जिसका नाम रखा गया चंद्र और शुत्र कुल की राणी ने भी एक पुत्र को जन्म दिया जिसका नाम रखा गया धन्वन तरी समय के साथ साथ ये बच्चे बड़े होते गए परन्तु जैसे ही वे जवान हुए उनके जीवन में कई उथल पुथल होने लगी प्रम्मनीत की अचानक मृत्यू हो गई शंक को लगा कि उनके पिता विक्रमादीते को राजगदी पर बिठा देंगे इस भैसे उसने अपने पिता को मार दिया और स्वयम को उच्चेल का राजा घूशित कर दिया आज थे मैं हूँ उच्चेन सा राजा हाँ हाँ हाँнибудь हाँ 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 लगता है ये चारों राजे छोड़कर भाग गए सैनिको राजे का कोना कोना चान मारूं धून निकालो चारों को और जहान मिले वही खत्म कर दो उनको कोई नहीं बचना चाहिए कोई नहीं जाओ को माल डालो जारो भायो को, कोई विजीवित नहीं बचना चाहिए अगार वा बचने तो हम नहीं बचेंगे तो रहना Capital बत्वा बत्वा बत्वाए गुज हुश्या था य tart नहीरा यहा आए यहा यहीरा यहाँ कि अ conditions mooi पीशे करो विक्रम अदित्य का मस्दा नहीं चाहिए विक्रम अदित्य शांत नहीं बैठने वाला वो आश्य मुझ पर आक्रमन करेगा आप सभी इस राज्य के महान जोच्छी है पता लगाकर बताओ कहां छपा है वो इससे पहले कि वो मुझ पर आक्रमन करने की सोचे मैं उसे मार डरूंगा कि महारा आपने ये प्रश्न दिन के दूसरे प्रहर में किया है प्रश्निक कुंडिली के काल गणना क्या नुसार विक्रमादित्य यहां से दक्षण दिशा में पात्सव कोसदूर घने जंगल में चिपा हुआ है सेनबदी अपने सारे जसुसों को राज्य के चपपे चपपे में भैला दो पता लगाओ जंगल के किस कोने में चपा है ये विक्रमाद्यत्य कि आङलें फिरुएण कीर में चितर्प्स वो रहा विक्रमादित्य है चलो चल कर सिनापोति को खबर देते हैं अम कालिया इन्नमा आम चामुंदा इन्नमा ए तांत्रिक समझ खाया ना क्या करना है तोझे अम चामुंदा इन्नमा आप बिल्कुल चिंता मत कीजिये मत कीजिये चिंता विक्रमादित्य को तनिक भी शंका नहीं होगी आम चामुंदा इन्नमा मेरे जैसा सुन्दर और बल्वान पुरुष इस जंगल में तप कर रहा है आस्चर्य है गोर आस्चर्य है महत्मन मैं तप करके अपने मन को शान और अपने जीवन को अनुशाशित कर रहा हूं मुठर अपने पुद्र अधिसुन्दर विचा रहा है तो आजा मेरे साथ माकाली के चरणो में जुक कर सच्चे मंसे ध्यान कर, माकाली तुझे शक्ती प्रदान करेगी पुत्र जाचा होती है रहा वही होती है तेरे मन में शद्धा जागी है पुत्र तो मैं तुझे रहा दिखाता हूँ माकाली के मंदर की तो आजा मेरे पीछे आजा पुत्र पुत्र बुफ्व खाता हूँ म्मम में चले आओ, चले आओ मा काली के शरण में, जा बेटा, और जा कर जुक जा मा काली के चरणों में, जा, जा बेटा, देर मत कर ये तांत्रिक बार बार मुझे मा काली के चरणों में जुकने के लिए क्यों कह रहा है कहीं इसमें इसकी कोई चाल तो नहीं कि यह मेरी लिए नई जगा है यहां मुझे साव धान रहकर इसे परखना चाहिए किसकी ध्यान में खो गया पुत्र सब ध्यान मित्या है बस मा का ध्यान कर और जुग जा इनके चरणों में जा क्या सोच रहा है है महत्मन छमा करें परन तु पहली बार में मा काली के मंदिर आया हूं क्रिपा करके मुझे बताएं कि कैसे मा काली के चड़नों में जुक कर प्रांथना की जाती है कि लेटा मुझे देख ध्यां से देख जैसा मैं करता हूं वैसा ही कर आम चामुंडाएं नमा शंक पहले से ही काली मा के मंदिर में छिपा हुआ था उसे ये समझ नहीं आया कि मा काली के चर्णों में जुका इंसान तांत्रिक है उसे तो लगा था कि वो विक्रमादित्य है वो अपने छिपे स्थान से बाहर निकला और बिना कुछ सोचे समझे उसे अपनी तरवार से तांत्रिक पर बरपुरवार किया तांत्रिक वही धेर हो गया ये देखकर शंक चौक गया है तंत्रिक तो वेक्रम देट्थ्य कहा है शंक मैं यहा हूँ शंक तेरे पाप का घड़ा भार चुका है शंक की मौत के बाद विक्रम आदित्य उज्जिन के राजा बने उनका यश एक वीर और दयालू राजा के रूप में चारों दिशा में पहलने लगा हे राजन अब मैं आपको बताती हूं कि राजा विक्रम आदित्य को ये सिंगासन कैसे प्राप्त हुआ एक दिन की बात है राजा विक्रम आदित्य अपने राजी के कार्यों को पूरा करके अपनी धकान मिटाने के लिए शिकार करने निकल पड़े ये कहां आगाए हम महाराज लगता है हम रास्ता भूल गए है वो देखो वहां वहां खुला मैदान दिख रहा है चलो वहीं चलते हैं अद्भूत अश्यारी जनक इतना सुन्दर राजमहल किसका हो सकता है अश्यारी जनक इसा सुन्दर राजमहल तो मैंने आस्तक नहीं देखा हमने भी नहीं देखा जब इतनी दूर आई गए हैं तो इस अद्भूत राजमहल को अंदर से भी देख लेते हैं आपका स्वागत है कौन है आप मेरा नाम विक्रमा दित्य है मैं उज्जेन का राजा हूं शिकार करने निकला था कि जंगल में रास्ता भटक गया आप कौन है मानुभाव मेरा नाम लुत्वरन है और ये महल मेरा है हे राजन आप इस समय राजा बहुबल के राज में हैं और मैं राजा बहुबल का सलाकार हूं क्या मुझे इस राज्य के राजा से मिलने का सोभाग ये प्राप्थ हो सकता है आप सिर्फ मेरे नहीं इस राज के महमाने महाराज बहुबल आप से मिलकर अत्यंत प्रसंद होंगी राजन आपका मेरे इस राज में स्वागत है आप जब तक चाहें मेरे महमान बनकर यहां रह सकते हैं धन्यवाद राजन आपका राज सच मुझ अत्यंत सुन्दर है राजा विक्रमादित्य लुत्वरन के राजमहल में ही ठेरे लुत्वरन ने विक्रमादित्य को राजा बाहुबल के दावन प्रिय होने के कई किस्से सुनाए है लुत्वरन, महाराज बहुबल के किस्सों ने हमें बहुत प्रभावित किया है, यहां आकर हम धन्य हो गए राजन, आप एक नयाई प्रिय और शुर्वीर राजा है आपको हमारे महाराज से उनका दित्विय सोने से बना सिंगहासन मांगना चाहिए परन्तु मैं उनका सिंगहासन क्यों मांगूँ राजन, यह कोई साधारन सिंगहासन नहीं है इसे स्वयम इंदर देवता ने हमारे महाराज को दिया था इस सिंगहासन का नाम है सिंगहासन बतिसी सिंगहासन बतिसी? बड़ा ही अदभूत और अनोखा नाम है आओ मित्र आसन ग्रहां करो महराज आपके इस राज्य में रहकर हमें बहुत आनंद प्राप्थ हुआ है परन्तु अब हमें अपने राज्य लोड़ जाना चाहिए आपने हमें अपनी सेवा करने का मौका दिया इसके लिए हम आपको धन्यवाद देते हैं इससे पहले कि आप मुझसे विदालें मैं आपको कोई उपहार देना चाहता हूँ अगर आप हमें कोई भेंट देना ही चाहते हैं तो हमें अपना सिंघासन बत्तिसी भेंट कर दिजी किसी और राजा ने मुझसे ये मांगा होता तो मैं एक्षमा मांग लेता परंतु आप उन सभी राजाओं से सर्वस्रेश्ठ हैं अगर कोई इस सिंघासन पर बैठने के लायक है तो वो आप हैं है विक्रमादित्य मैं आपको ये सिंघासन भेट करता हूँ राजन अब तक हमने आपके दान प्रिय होने के किसे ही सुने थे परंतु आज हमने देख लिया क्या आप सही मायने में इस धर्ती के सर्वस्रेश्ठ राजा हैं जब उज्जीन के लोगों को इस अद्वुच सिंघासन के बारे में पता चला तो वे अपने राजा के लिए अत्यन्त प्रसन्न हुए उन्हें गर्व हो रहा था के विक्रमादित्य उनके राजा है महाराज विक्रमादित्य की ख्याती दिन दुनी राच जोगुनी प्रित्वी के कोने कोने तक कोहचने लगी दूर दूर से कई राजा इस अद्वुच सिंघासन को देखने महाराज विक्रमादित्य के तरबार में पधारे और फिर उन सब के सामने महराज विक्रमादित्य ने एक घोशना की ओजेन वासियों आज इस खुशी के मौके पर हम एक बहुत बड़ा यग्य करवाना चाहते हैं और इस यग्य के दोरान हम एक लाख पचास हजार गाय दान करने की घोशना करते हैं महराज विक्रमादित्य के जीवन की ये कहानी सुरकर क्या आप कह सकते हैं कि आपको भी अपना ये राज्य विक्रमादित्य की तरह अपने शत्रों को हरा कर मिला है क्या आप देवी कभी महराज विक्रमादित्य की तरह इतनी मात्रा में गाय या कोई भी सामगरी दान की हैं अगर नहीं तो आप इस सिंगहासन से दूर ही रहे क्योंकि ये सिंगहासन किसी साधारन राजा के लिए नहीं है कि सुना अपने किसी साधारन राजा के लिए नहीं है कि महराज विक्रमादित्य की एक कहानी सुनने के बाद आज मैं उनके सामने कितना तुछ कितना जोटा लग रहा हूँ मा इस सिंगहासन पर बैठना चाहता हूँ नहीं मा इस सिंगहासन पर नहीं बैठ सकता मा इस सिंगहासन पर नहीं बैठ सकता मा इस सिंगहासन पर नहीं बैठ सकता मैं इस्टिंगा में मेरे में इसे गासे को तीसी दित ऐसे कोई जमतकारी शक्त जो मुझे यपनियों राकर्शित कर रही है यह सत्त है कि मैं महाराज में क्रमा दित्त जैसा नहीं परंतु मैं भी एक राट जाओं मेरा भी यश्चाओं दिशाओं में मैं भी उसे इंखासर पर बैठ सकता हूँ मैं सुबहें उस सिंखासर पर जाकर बैठ में दो और देख तो देख तो देख तो मुझे को नहीं पेगा चल्चाओं मेसें डित्तो देख राट झार्स